चाहे आपकी एज कुछ भी हो एक अच्छा skincare routine फॉलो करना बहुत ज़ादा ज़रूरी होता है और अच्छे skincare routine के लिए अच्छा skincare products का होना भी बहुत ज़रूरी होता है जैसे मैं 30 प्लस हूँ तो मुझे बता है कि 30 प्लस के होने के बार में कुछ ऐसे चीजे होती कुछ ऐसे ingredients होता है जो कि आपको आपके skincare routine में ज़रूर शामिल करके रखना चाहिए जिसमें की जो सबसे important ingredient मुझे लगता है वाइटमिन सी वाइटमिन सी जो होता है सबसे पहली च करता है आइस की puffiness को reduce करता है आपके skin को hydrate करता है brighten up करता है skin में collagen का जो production है उसे increase करता है जिसकी वज़े से skin की elasticity बढ़ती है और जिसकी वज़े से रिंकल्स का दिखना कम होता है तो ऐसे इसके अलावा भी बहुत सारे benefits होते है विटामिन C को अपने फेस पर यूज करने के है और जो कि wrinkles को treat करने के लिए wrinkles के लिए काफी जादा अच्छा है यह जो particular face wash है और अभी इस particular face wash को suggest करने का reason भी यह है क्योंकि जो मौसम चल रहा है इसमें face wash अगर use कर लिया तो थोड़े बात face में खिचाओ feel होने लगता है चेहरे से जो नमी है natural oil है वो चला जाता है और skin बिलकुल dry हो जाती है तो ऐसे case में हमें चाहिए होता है amazing face wash जो कि चेहरे से dirt और गंदगी को तो हटाए ही साथ ही साथ ही साथ चेहरे को hydrate भी रखे नरिश भी रखे और अब हम जैसे 30 प्लस हो रहे हैं तो हमें हमारे skin को proper वो चीज मिले जिसके वज़े से wrinkles का appearance डिले हो जा जिसमें मैंने आपको बताया था कि काफी अच्छा face wash है and actually यह face wash deserve करता है कि इस पर individual video बने और यह अभी जस्त मेरे बात्रूम से ही आ रहे है तो थोड़ा सा गीला है so यह है blossom brand का face wash और यह face wash specially wrinkle care face shine face wash है जिसको के दिन में up to three times use करने के लिए लिए लिखा है इसमें बट मैं आपको सज़ेस करूँगी कि आप दो टाइम भी use करोगे न तो fair enough है और इसके लावा यह skin brightening के लिए face wash काफी जादा अच्छा है वाइटमिन C है जिसके वज़ेसे यह skin के लिए काफी जादा beneficial होता है और वाइटमिन C के लावा दो और भी बहुत अच्छे ingredients है इसमें फर्स्ट है अलोवेरा और सेकेंड है लाइम ओयल अलोवेरा के अनेक benefits होते हैं मैंने बहुत बार आप लोगों के साथ में share किया है जैसे कि स्किन को हाइड्रेट रखता है रिंकल्स को हटाता है ब्लिमिश को हटाता है इवन वाइटमिन C भी ब्लिमिश और पिग्मेंटेशन को हटाने के लिए बहुत अच्छा होता है तो यह face wash अगर आपको जाईया है ना तो भी आप यूज कर सकते हैं आराम से आपको भी ब्लिमिश अटाने के लिए बहुत अच्छा होता है लाइम उयल में होती है अंटी बैक्टिरियल प्रॉपर्टीज और साथी सथ लाइम उयल में अस्ट्रीजन प्रॉपर्टीज भी होती है तो चहरे पर अगर किसी भी तरीके का डर्ट है पल्यूशन है गंदगी है या ओ या या ब्लोक इच्च्छे बिलऑ झाग साय नहीं तो चहरे को बिल्कुल भी जाग सानी होता हो तो चहरे को भी ड्राइन नहीं करताहा है तिसलिंश एक्स्ट्री अच्रश चिपचिपेड आर खाता लिए ग्राट ब्लोजम ब्राइट करें तो यह ब्लाख में जे लेज ए आपको ब्लोजम ब्राड व्याम सारे प्राड्ट्ट्स रौड़ोड़ूर्ट्स अंदर ही मिलेंगे, किसी भी प्राड्ट्ट तो यहां पर मैंने ब्लॉसम ब्राइन का ही अलवेरा जल लगाया अपने फेस पर और मेरा फेस देगे कितना जादा नाचरली ग्लो कर रहा है मैं इसको दिन में दो बार माग्जिमम्म यूज करती हूं दो बार से जादा यूज नहीं करती हूं अगर आपके यूज पर डिपेंड करता है अगर दिन में बहुत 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 जाना पड़ रहा है चाहरे पर मेकप है तो अपकोर्स दो से जादा बार आप यूज कर सकते हैं या फिर अगर आपको एकने विंपल होते हैं तो you can give it a try, बहुत जादा expensive नहीं है, यह $199 का है and मैं लिंक दे दूँगे नीचे description में, मैं sure हूँ कि Amazon में आपको discount तो मिले गई, प्लस यह जो face wash है ना, यह SLS Paraben Sulfate, free है, इसमें सारे organic ingredients है और यह सारे ही skin types के लिए है, so यह था मेरा review, यह बहुत यह प्यारे face wash जो कि मुझे काफी जादा अच्छा लगा उसके बारे में and इसके अलावा आगे मैं और भी बहुत ही अच्छे products का review share करने वाली हूँ आपके साथ में, वीडियो पसंद आएको तो लाइक कर देना, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, बाई बाई